नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। वोट बैंक के लिए मुजरा कर रहा है इंडिया ब्लॉक, बिहार रैली में प्रधानमंत्री मोदी का विपक्ष पर हमला। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज इंडिया ब्लॉक द्वारा दलित और पिछड़े वर्गों के आरक्षण को लूटने की कथित कोशिशों को विफल करने की कसम खाई। प्रधानमंत्री ने विपक्ष पर मुस्लिम वोट बैंक के लिए गुलामी और मुजरा करने का आरोप लगाया। पीएम मोदी ने पटना से लगभग 40 किलोमीटर दूर पाटलिपुत्र लोकसभा क्षेत्र में एक रैली में विपक्ष पर तीखा हमला किया, जहां उन्होंने अल्पसंख्यक संस्थानों में एससी, एसटी और ओबीसी को कोटा से वंचित करने के लिए राजद और कांग्रेस जैसी पार्टियों को भी जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि विपक्षी गठबंधन उन लोगों के समर्थन पर भरोसा कर रहा है जो वोट जिहाद में शामिल है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन को बंद करने की तैयारी, इन स्टेशनों पर शिफ्ट होगी ट्रेनें। जी हां दोस्तों, भारत में रोजाना करोड़ों लोग ट्रेन से सफर करते हैं। रेलवे देश में करोड़ों यात्रियों को आवागमन का सबसे सस्ता और प्रमुख साधन भी है। वहीं दोस्तों, बड़ी खबर अब राजधानी से है। दरअसल दोस्तों, राजधानी होने के चलते नई दिल्ली स्टेशन में यात्रियों की हमेशा गहमा गहमी रहती है। आंकड़ों के अनुसार करीब छह लाख यात्री रोजाना नई दिल्ली स्टेशन से आवागमन करते हैं। इन यात्रियों के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। भारत की राजधानी नई दिल्ली का रेलवे स्टेशन बंद होने वाला है। जानकारी के मुताबिक दिल्ली रेलवे स्टेशन को हमेशा के लिए बंद नहीं किया जाएगा, बल्कि यह कुछ समय के लिए ही बंद होगा। रेलवे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की पुनर्विकास यानी कि रीडेवलपमेंट योजना के तहत इसे कुछ समय के लिए बंद करेगी। दोस्तों, आपको बता दें, साल 2013 में रेल मंत्रालय द्वारा भारत के करीब 1300 रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास प्लान बनाया गया था। इसी रीडेवलपमेंट प्लान के तहत नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का भी पुनर्विकास किया जाएगा। इस वजह से यहां पर चलने वाली ट्रेनों को दूसरी जगह शिफ्ट किया जाएगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। पुणे पोर्श कार कांड, आरोपी के दादा को तीन दिन की पुलिस हिरासत, ड्राइवर को बंधक बनाने का आरोप। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के पुणे में हुए पोर्श कार हादसे मामले में नाबालिग आरोपी के पिता विशाल और दादा सुरेंद्र अग्रवाल के खिलाफ तीसरी एफआईआर दर्ज कर ली गई। इसके साथ ही शनिवार की सुबह उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया। आरोपी के दादा सुरेंद्र अग्रवाल को पुलिस ने कोर्ट में पेश करके सात दिन की पुलिस हिरासत मांगी थी, लेकिन कोर्ट ने तीन दिन की ही पुलिस कस्टडी दी। अट्ठाईस मई तक उनको पुलिस हिरासत में रखा जाएगा। वहीं दोस्तों, पुलिस ने कोर्ट में बताया कि इस हादसे की जिम्मेदारी लेने के लिए आरोपी के दादा सुरेंद्र अग्रवाल ने अपने ड्राइवर गंगाराम पर दबाव बनाया था। इतना ही नहीं, उसका अपहरण करके अपने बंगले में कैद करके रखा था। घर के कुछ सीसीटीवी फुटेज बरामद हुए हैं, जिससे उनके अपराध की पुष्टि होती है। इससे पहले सुरेंद्र अग्रवाल ने कोर्ट को बताया कि वो हादसे वाले दिन पुणे में नहीं थे, किसी व्यक्तिगत काम से दिल्ली गए थे। उनका इस घटना से कोई लेना देना नहीं है। इस पर पुलिस घर आकर डीवीआर ले गई। पुणे के पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने बताया कि ड्राइवर पर हादसे की जिम्मेदारी लेने का दबाव बनाया गया था। उसने अपने पहले बयान में कहा था कि वो कार चला रहा था, लेकिन सबूतों के हिसाब से कार नाबालिग ही चला रहा था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। कोविड 19 ने एक दशक की बढ़त को किया खत्म, एनसीडी से मौतों में इजाफा, डब्ल्यूएचओ ने जारी की रिपोर्ट। जी हां दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यूएचओ की ओर से एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें पाया गया है कि 2019 और 2021 के बीच वैश्विक जीवन प्रत्याशा 1.8 वर्ष से घटकर इकहत्तर चार वर्ष हो गई है, जबकि स्वस्थ जीवन प्रत्याशा एक पॉइंट पांच वर्ष घटकर इकसठ पॉइंट नौ वर्ष हो गई है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अमेरिका और दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं, जहां जीवन प्रत्याशा में लगभग तीन वर्ष की गिरावट आई है। यानी कि दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ ने यह वह गणना जारी की है जिसके तहत कि एक व्यक्ति कितनी आयु तक जीता है। तो एक नॉर्मल आदमी के जीने की आयु में लगभग दो वर्ष की कटौती कोरोना की वजह से हो गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। कांस में पहली बार भारतीय को मिला बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड। अनसुईया सेन गुप्ता को फिल्म द शेमलेस के लिए मिला सम्मान। इसमें सेक्स वर्कर्स की कहानी। जी हाँ दोस्तों, सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल में कोलकाता की रहने वाली एक्ट्रेस अनसुईया सेन गुप्ता ने बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड अपने नाम किया। अनसुईया को यह अवार्ड अनसर्टेन रिगार्ड सेगमेंट की फिल्म द शेमलेस में उनके परफॉर्मेंस के लिए मिला है। इसके साथ ही वे कांस के इतिहास की पहली भारतीय एक्ट्रेस बन गई है जिन्हें यह अवार्ड मिला है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। प्रधानमंत्री मोदी की मुजरा वाली टिप्पणी पर बवाल, विपक्ष बोला इन्हें डॉक्टर के पास ले चलो। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 अपने आखिरी दौर से गुजर रहा है। शनिवार को छठे चरण की वोटिंग होने के बाद सातवें और आखिरी चरण की वोटिंग एक जून को होगी। इससे पहले बयानों के बाणों की बौछार हो रही है। इसी क्रम में प्रधानमंत्री मोदी के मुजरा वाले बयान पर बवाल मच गया। विपक्षी दलों ने प्रधानमंत्री मोदी को घेरने की कोशिश की। प्रधानमंत्री की टिप्पणी पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा कि आज मैंने प्रधानमंत्री के मुंह से मुजरा शब्द सुना। मोदी जी, ये कैसी मनह स्थिति है, आप कुछ लेते क्यों नहीं? अमित शाह और जेपी नड्डा जी को तुरंत उनका इलाज करवाना चाहिए। शायद सूरज के नीचे भाषण देने से उनके दिमाग पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। पाकिस्तान के पूर्व मंत्री ने केजरीवाल की फोटो पोस्ट की, वोटिंग पर कहा नफरत की हार होगी, दिल्ली सीएम का जवाब अपना देश संभालिए। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के छठे फेज की वोटिंग के दौरान दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने शनिवार सुबह अपने परिवार के साथ दिल्ली में वोट डाला, जिसकी तस्वीर उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट की। केजरीवाल की तस्वीर को फिर से पोस्ट करते हुए पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद चौधरी ने लिखा कि मैं कामना करता हूं कि शांति और सद्भाव से नफरत और उग्रवाद की ताकतों की हार होगी। केजरीवाल ने फवाद चौधरी को जवाब देते हुए कहा कि चौधरी साहब, मैं और मेरे देश के लोग अपने मसलों को संभालने में पूरी तरह सक्षम है, आपके ट्वीट की जरूरत नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान के हालात बहुत खराब हैं, आप अपने देश को संभालें। भारत में हो रहे चुनाव हमारा आंतरिक मसला है, आतंकवाद के सबसे बड़े प्रायोजकों का हस्तक्षेप भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। बंगाल झारग्राम के बीजेपी उम्मीदवार पर पत्थरों से हमला, ममता सरकार पर लगाए आरोप। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में आज आठ सीटों पर मतदान हो रहा है। इसी बीच झारग्राम के मोंगला पोटा में बीजेपी नेता और झारग्राम से उम्मीदवार प्रणत डुड्डू पर हमला हो गया। प्रणत पर पत्थरों से हमला हुआ। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया है। इसमें बीजेपी नेता उनके समर्थक भागते हुए नजर आ रहे हैं। उनकी सुरक्षा में तैनात जवानों ने उन्हें घटनास्थल से बड़ी मुश्किल से बचाकर निकाला। प्रणत डुड्डू ने हमले को लेकर ममता सरकार पर आरोप लगाए हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। प्रधानमंत्री मोदी बोले, लैंड फॉर जॉब स्कैम वालों का काउंटडाउन शुरू। बिहार में कहा, लालटेनियों ने अपना घर रोशन किया, सभी शहजादे अब छुट्टी पर जाएंगे।
जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी शनिवार 25 मई को पटना, काराकाट और फिर बक्सर में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। प्रधानमंत्री ने सुबह 11 बजे पटना के विक्रम में रामकृपाल यादव के समर्थन में सभा की। इस दौरान उन्होंने इंडी गठबंधन पर जमकर निशाना साधा। प्रधानमंत्री ने कहा कि लालटेनियों ने पूरे बिहार को अंधेरे में अंधेरे में रखा, सिर्फ अपने परिवार के लोगों को रोशनी पहुंचाई। इसके बाद प्रधानमंत्री करीब डेढ़ बजे काराकाट पहुंचे। यहां उपेंद्र कुशवाहा के लिए उन्होंने वोट मांगा। इस दौरान उन्होंने लालू और तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला बोला। पीएम ने कहा कि बिहार के लोगों से नौकरी के बदले जमीन लेने वाले लोगों का जेल का काउंटडाउन शुरू हो गया है। हेलीकॉप्टर का चक्कर खत्म होते ही इनके लिए जेल का रास्ता खुल जाएगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। छह राज्यों में लू का रेड अलर्ट। राजस्थान में दो दिन में तेरह मौतें, देश में 240 गीगावाट पहुंची बिजली की मांग, यह सीजन का हाईएस्ट। दरअसल दोस्तों 25 मई से नौ तपा शुरू हो गया है, यह 2 जून तक रहेगा। इस दौरान देश के कुछ हिस्सों में तापमान उनचास डिग्री यानी कि 49 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। मौसम विभाग ने आज दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब और हरियाणा के लिए लू यानी कि हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। ज्योतिष के हिसाब से सूर्य कृतिका से रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करता है, तब से नौ दिन तक नौ तपा होता है। उत्तर भारत में शुक्रवार को औसत अधिकतम तापमान उनचास डिग्री और न्यूनतम तापमान इकतीस डिग्री सेल्सियस रहा। राजस्थान में गर्मी से पांच मौतें हुई। राज्य में, राज्य में दो दिन में यह आंकड़ा तेरह हो गया है। भोपाल हैदराबाद इंडिगो की फ्लाइट शुक्रवार को एक घंटे देरी से रवाना हुई। बताया गया है कि बाहर का तापमान ज्यादा होने के चलते इंजन रिस्ट्रिक्ट मोड में चला गया था। उधर कश्मीर घाटी में भी तापमान बढ़ा है। यहां तेईस मई को अधिकतम तापमान बत्तीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। यह ग्यारह साल में सबसे ज्यादा रहा। वहीं दोस्तों शुक्रवार को देश की पावर डिमांड बढ़कर सीजन के सबसे ऊंचे स्तर दो सौ उनचास पॉइंट छियालीस जी डब्ल्यू पर पहुंच गई है। पावर मिनिस्ट्री के डेटा के मुताबिक गुरुवार को पावर डिमांड दो सौ छत्तीस पॉइंट उनसठ जी डब्ल्यू थी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सीएम सिद्धारमैया बोले, प्रज्वल को देवगौड़ा ने विदेश भेजा, परिवार को रेवन्ना के देश छोड़ने की बात पता थी, सबसे बड़ा अपराध रेप है। जी हां दोस्तों, कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के परिवार को पोते सांसद प्रज्वल रेवन्ना के देश छोड़ने की बात पता थी, क्योंकि सेक्स वीडियो और मारपीट के आरोप प्रज्वल से जुड़े हुए हैं। सिद्धारमैया ने कहा कि मुझे लगता है कि देवगौड़ा ने ही प्रज्वल को देश से बाहर भेजा था। क्या प्रज्वल ने अपने परिवार की जानकारी के बिना देश छोड़ दिया? क्या वह बिना किसी को बताए चला गया? उन्होंने कहा कि सेक्स वीडियो वायरल होना मामले का महत्वपूर्ण पहलू नहीं है, सबसे बड़ा अपराध रेप है। इस बात को कमजोर करने के लिए कुमार स्वामी दूसरी बातें बोल रहे हैं। वे डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार और दूसरे लोगों पर सेक्स वीडियो लीक करने का आरोप लगा रहे हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। राजस्थान रॉयल्स के बैटर पर भड़के सुनील गावस्कर, बोले ऐसे टैलेंट का क्या फायदा अगर अपना दिमाग ही यूज ना करें। जी हां दोस्तों, इंडियन प्रीमियर लीग के फाइनल में पहुंचने की उम्मीद को लेकर एलिमिनेटर टू में उतरी राजस्थान रॉयल्स के हाथ निराशा लगी। टूर्नामेंट की शुरुआत दमदार अंदाज में करने वाली टीम को लीग चरण में आखिरी पांच में से चार में हार मिली।
एलिमिनेटर एक में रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु को हराने वाली टीम ने एलिमिनेटर टू में सनराइजर हैदराबाद के सामने घुटने टेक दिए। इस मैच में रियान पराग के आउट होने को लेकर पूर्व भारतीय कप्तान सुनील गावस्कर काफी नाराज दिखे। पहले बल्लेबाजी करते हुए सनराइजर हैदराबाद की टीम ने एनरिक क्लासेन की 50 और राहुल त्रिपाठी के सैंतीस रन की पारी की बदौलत नौ विकेट पर एक सौ पचहत्तर रन का स्कोर खड़ा कर दिया था। वहीं मैच के दौरान रियान पराग सस्ते में आउट हो गए। इस पर गावस्कर ने इस पर कमेंट्री के दौरान तीखी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि क्या सच में ऐसे आउट हुए रियान पराग? आपके इतने ज्यादा टैलेंटेड होने का क्या फायदा होने वाला है अगर जो अपना दिमाग ही इस्तेमाल नहीं करेंगे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। जून में 10 दिन बंद रहेंगे बैंक, पांच रविवार और दो शनिवार के अलावा अलग अलग जगहों पर तीन दिन कामकाज नहीं होगा। जी हां दोस्तों, जून 2024 महीने में बैंकों में 10 दिन कामकाज नहीं होगा। देश में कई वजहों से अलग अलग जगह पर तीन दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा। इसके अलावा पांच रविवार और दो शनिवार को भी बैंक बंद रहेंगे। महीने की शुरुआत छुट्टी के साथ होगी। दोस्तों आपको बता दें सत्रह जून को बकरी ईद उल अजहा के मौके पर देश भर में बैंक बंद रहेंगे। वहीं अठारह जून को भी जम्मू और कश्मीर में बैंकों में कामकाज नहीं होगा। इसके अलावा पांच रविवार और दो शनिवार को पूरे देश में बैंक बंद रहेंगे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर। देश में digital house arrest cyber crime में बढ़ोतरी, बीते दस सालों में सामने आए पैंसठ हजार मामले, चार पॉइंट उनहत्तर लाख करोड़ रुपए का घोटाला हुआ। जी हां दोस्तों, देश में साइबर क्राइम तेजी से बढ़ता जा रहा है। लोगों को निशाना बनाने के लिए नए नए तरीके खोजे जा रहे हैं। धोखाधड़ी के लिए एक नया तरीका डिजिटल हाउस अरेस्ट काफी इस्तेमाल किया जा रहा है। रिजर्व बैंक की एक रिपोर्ट से पता चला है कि दो हज़ार तेईस के दौरान देश में तीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की धोखाधड़ी हुई। हाउस अरेस्ट में नकली पुलिस स्टेशन, सरकारी कार्यालय स्थापित करने और ईडी जैसी वर्दी पहनने जैसे हथकंडे भी अपनाए जा रहे हैं। पिछले एक दशक में भारतीय बैंकों ने धोखाधड़ी के पैंसठ हजार सत्रह मामलों की सूचना दी, जिसके कारण कुल चार पॉइंट उनहत्तर लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। साइबर अपराधी बेखबर लोगों को धोखा देने के लिए UPI, credit card, OTP, job और डिलीवरी स्कैम सहित कई तरह के हथकंडे अपनाते हैं। वैसे दोस्तों आपको इन सब चीजों से बचने की बेहद जरूरत है। वैसे कमेंट करके बताइए, क्या आप भी कभी धोखाधड़ी, ऑनलाइन धोखाधड़ी का शिकार हुए हैं? चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। इक्कीस विदेशी ऑर्गेनाइजेशंस ने अडानी कोल इंपोर्ट केस में सीजीआई को लिखा लेटर, केस को तेजी से रिजोल्व करने की मांग की। अडानी पर लो ग्रेड कोयले को हाई ग्रेड में बेचने का आरोप। जी हां दोस्तों, इक्कीस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने अडानी कोल इंपोर्ट केस को लेकर chief justice of India D Y Chandrachud को एक लेटर लिखा है। इस लेटर में ऑर्गेनाइजेशंस ने सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस द्वारा दायर अडानी ग्रुप के पेंडिंग केस को तेजी से रिजोल्व करने की रिक्वेस्ट की। इस मामले में इंडोनेशिया के कोल इंपोर्ट के ओवर वैल्यूएशन के लिए अडानी ग्रुप की फर्मों की जांच की मांग की जा रही है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। एक जून को चुनावी रण का अंतिम पड़ाव, सातवें चरण में प्रधानमंत्री मोदी सहित कई बड़े दिग्गज मैदान में। जी हां दोस्तों, पच्चीस मई शनिवार को छठे चरण के मतदान के साथ लोकसभा चुनाव दो अब अपने अंतिम पड़ाव की ओर बढ़ गया। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण में एक जून यानी कि शनिवार को वोट डाले जाएंगे। इस चरण में आठ राज्यों की शेष सत्तावन सीटों के लिए मतदान होगा। अंतिम चरण में कुल नौ सौ चार उम्मीदवार मैदान में है। इस चरण में प्रधानमंत्री मोदी गोरखपुर से भोजपुरी स्टार रवि किशन, हिमाचल प्रदेश की मंडी सीट से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रानावत, कांग्रेस से विक्रमादित्य सिंह, हमीरपुर से केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर और बिहार की पटना साहिब से बीजेपी के रविशंकर प्रसाद सहित तमाम दलों के कई दिग्गज मैदान में है। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण में बिहार, चंडीगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल की शेष सीटों का चुनाव होगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सेंसेक्स की टॉप थर्टी कंपनियों में शामिल होगा अडानी पोर्ट्स। इंडेक्स में शामिल होने वाली ग्रुप की पहली कंपनी आईटी कंपनी विप्रो बाहर होगी। जी हां दोस्तों, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई के बेंचमार्क इंडेक्स बीएसई सेंसेक्स में अडानी ग्रुप की port company Adani ports and special economic zone शामिल होने वाली है। वहीं आईटी कंपनी विप्रो सेंसेक्स की टॉप थर्टी कंपनियों की लिस्ट से बाहर हो रही है। दोस्तों, यह बदलाव अगले महीने जून की चौबीस तारीख से प्रभावी होगा। बीएसई ने आज यानी कि चौबीस मई को इसके बारे में जानकारी दी थी। पिछले कुछ समय में अडानी पोर्ट्स के शेयर में लगातार तेजी देखी गई और पिछले साल एक साल में इसने पंचानवे प्रतिशत से ज्यादा का रिटर्न दिया। वहीं विप्रो के शेयर ने इस दौरान सत्रह प्रतिशत का रिटर्न दिया। अडानी ग्रुप की कंपनियों में अडानी पोर्ट्स ऐसी पहली कंपनी है जिसे सेंसेक्स में शामिल किया जा रहा है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई के निफ्टी फिफ्टी में अडानी एंटरप्राइजेज और अडानी पोर्ट्स दोनों ही शामिल हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ओपनिंग डे पर भैया जी ने कमाए एक पॉइंट चौवालीस करोड़, फिरोओसा कलेक्शन चार पॉइंट जीरो पांच करोड़, पंद्रह दिन में श्रीकांत की कमाई तैंतीस पॉइंट बीस करोड़। जी हां दोस्तों, शुक्रवार को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई मनोज वाजपेयी स्टारर भैया जी ने पहले दिन एक करोड़ चौवालीस लाख रुपए का बिजनेस किया। शुक्रवार को इस फिल्म की ओवरऑल ऑक्यूपेशन नौ पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत रही। अपूर्व सिंह कार के निर्देशित इस फिल्म में मनोज वाजपेयी पहली बार फुल एक्शन रोल में नजर आ रहे हैं। दोस्तों, मनोज के अलावा इसमें जोया हुसैन, जतित गोस्वामी और विपिन शर्मा जैसे कलाकार भी नजर आ रहे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। छेड़छाड़ केस, बंगाल राजभवन के स्टाफ को हाईकोर्ट से राहत, कोर्ट ने पुलिस जांच सत्रह जून तक रोकी, पुलिस से इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट भी मांगी। जी हां दोस्तों, कलकत्ता हाईकोर्ट ने शुक्रवार को पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के ओएसडी और राजभवन के दो कर्मचारियों के खिलाफ पुलिस की जांच पर सत्रह जून तक रोक लगा दी है। जस्टिस अमृता सिंह ने कहा कि आरोपी जमानत पर है, पुलिस के पास सबूत हैं, अब तक जो जांच हुई है उसकी पूरी रिपोर्ट दस जून को अदालत को सौंपे। छुट्टियों के बाद रेगुलर बेंच मामले की सुनवाई करेगी। वहीं दोस्तों, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस के खिलाफ एक महिला ने छेड़खानी का आरोप लगाया है। उसने दो मई को हरे स्ट्रीट थाने में राज्यपाल के खिलाफ लिखित शिकायत दी थी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। हार्दिक पांड्या की पत्नी नताशा ने इंस्टाग्राम से पांड्या सरनेम हटाया। सोशल मीडिया रिपोर्ट में तलाक की अफवाह, दो हज़ार बीस में की थी शादी। जी हां दोस्तों, टीम इंडिया के ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या की पत्नी नताशा स्टेनकोविक ने अपने इंस्टाग्राम से पांड्या सरनेम हटा दिया है।
इसी बीच सोशल मीडिया पर दोनों के तलाक की अटकलें लगाई जा रही है। सोशल मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि दोनों का तलाक हो चुका है और नताशा ने हार्दिक की सत्तर प्रतिशत प्रॉपर्टी अपने नाम करवा ली है। वहीं दोस्तों, नताशा इस पूरे आईपीएल के दौरान नदारत दिखी। मुंबई के किसी भी मैच के लिए नताशा स्टेडियम में चीयर नहीं करने पहुंची। इसके बाद यह कयास लगाया जा रहा है कि दोनों के रिश्तों में दूरियां आ चुकी है। हालांकि दोनों की ओर से अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री मोदी बोले, झाड़ू पार्टी नशे की होलसेलर, पंजाब सीएम को मालिक से ऑर्डर लेने तिहाड़ जेल जाना पड़ा, इंडी गठबंधन पाकिस्तान की भाषा बोल रहा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने पंजाब के जालंधर में चुनावी रैली की। मोदी ने कहा कि आम आदमी पार्टी ने इतना बड़ा शराब घोटाला किया, वह पंजाब में ड्रग की काली कमाई में डुबकी कैसे नहीं लगाएंगे। झाड़ू पार्टी वाले नशे के होलसेलर हैं, यहाँ सीएम खुद फैसले नहीं ले सकते। इनके मालिक जेल गए तो पंजाब की व्यवस्था ठप पड़ने लगी। पंजाब सीएम को तिहाड़ जेल में मालिक से आदेश लेने जाना पड़ा। इंडी गठबंधन वाले पाकिस्तान की भाषा बोल रहे हैं। इससे पहले दोस्तों, गुरदासपुर में प्रधानमंत्री मोदी ने रैली की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस जब पंजाब में सत्ता में थी तो आदेश कहां से आते थे, रिमोट कंट्रोल किसके पास था। उन्होंने इस तरह कांग्रेस पर भी निशाना साधा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। गूगल ने फ्लिपकार्ट में खरीदी हिस्सेदारी, ई कॉमर्स कंपनी में 2907 करोड़ का निवेश किया। फ्लिपकार्ट का क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर है गूगल। जी हां दोस्तों, दिग्गज टेक कंपनी गूगल ने ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट में हिस्सेदारी खरीदने का ऐलान किया है। मनी कंट्रोल की रिपोर्ट के मुताबिक गूगल ने फ्लिपकार्ट से 950 मिलियन डॉलर यानी कि सात हजार आठ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के फंडिंग राउंड में लगभग 350 मिलियन डॉलर 2907 करोड़ रुपए का निवेश किया है। मनी कंट्रोल के सूत्रों ने बताया कि इस फंडिंग राउंड में फ्लिपकार्ट का वैल्यूएशन 36 बिलियन डॉलर यानी कि दो पॉइंट निन्यानवे लाख करोड़ रुपए रहा। ई कॉमर्स कंपनी ने हिस्सेदारी बेचने के इस फंड रेजिंग राउंड की शुरुआत पिछले साल दिसंबर में की थी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री मोदी के साथ है देवीय शक्तियां, लोग उन्हें समझते हैं भगवान, बोली कंगना राणावत। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के छठे चरण की वोटिंग चल रही है। इसी बीच बॉलीवुड एक्ट्रेस और मंडी लोकसभा सीट से बीजेपी की उम्मीदवार कंगना रानावत ने एबीपी न्यूज को इंटरव्यू दिया। जब उनसे पूछा गया कि आपका प्रचार क्या यहां पर सफल हो रहा है, इस पर जवाब देते हुए कंगना ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी को लेकर जो उत्साह है और वो नेता ही नहीं, लोग उनकी पूजा करते हैं। कंगना ने कहा कि यह कहना गलत नहीं होगा कि लोग उन्हें भगवान की तरह समझते हैं। हालांकि मोदी जी में दैवीय शक्तियां तो है ही। एबीपी न्यूज को दिए इंटरव्यू में कंगना रानावत ने प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि जो छोटे मुकाम से इतनी उपलब्धियों पर आए तो यह कहना गलत नहीं है कि मोदी जी के साथ कोई दैवीय शक्तियां तो है जिनका आशीर्वाद उनको मिला हुआ है। वैसे दोस्तों, कंगना रानावत की इस बात के लिए आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम क्या था? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, उनका नाम क्या है, तो जल्दी से उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।